कम्पोजिट गौडजिला ना सिर्फ सभी एवेंजर्स में से सबसे ज़ादा ताकतश वर है बलकि ये हल्क के किसी बी आउतारों से भी जादा शक्ति साली है और जैसा कि इसके नाम से पता चलता है कि इसे कॉस्मिक लेवल का अमर जीव माना गया है इसलिए ये उन कैरेक्टर्स में से एक है जो ना सिर अगर बात करें कम्पोजिट गौडजिला ये डिवाइन गौडजिला की तो ये कॉमिक्स दुनिया की एक संभावना मात्र है जिसमें गौडजिला के सभी अवतारों की शक्तिया सम्मिलित है इसलिए इसके उत्पती के बारे में कुछ भी कहपाना काफी मुश्किल है कम्पोजिट गौडजिला का खयाल लोगों को साल 2015 में तब आया जब गौडजिला इन हल्क नामक कॉमिक्स में हमें दो गौडजिला को एक साथ दिखाया गया और चुकि हैल में मौझूद गौडज गौडजिला को छूबी नहीं पाता और उस समय लोगों ने सोचा कि क्या ऐसा भी गौडजिला संभव है जिसके पास सभी एरा के गौडजिला की पावर शामिल हो चाहे वो शोवा एरा का गौडजिला हो या हैसे एरा का खुंखार गौजी या फिर जीम के किरायू गौज फाइनल वर्स मंगा या फिर मौंस्टर वर्स का गौडजिला हो इन सभी गौडजिला से बने एक डिवाइन या कमपोजिट गौडजिला की शक्तियां इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी जो पल भर में कमपोजिट गौकू को भी हरा दे वहीं बात करें इम्मोर्टल हल्क की तो ब्रूस बैनर की ही तरह इम्मोर्टल हल्क भी गामा रेडियेशन से अपनी शक्तियों को प्राप्त करता है पर इसके इम्मोर्टल हल्क बनने की कहानी हमें इम्मोर्टल हल्क के वॉल्यूम वन नामक कॉमिक में दिखाई जाती है ज जबकि होकाई के तीरों ने इसके ब्रेन को अच्छा खासा नुकसान पहुँचाया था। पर इम्मोर्टल हल्क वाला बैनर चिपकर जिन्दगी जीने लगता है। एक बार बैनर जेनरल स्टोर में था, तब अचानक वहां एक गैंग्स्टर आ जाता है। और एक 12 साल की लड़की को गोली मार देता है, जिसके बाद बैनर की आखे हरी होने लगती है। लेकिन इससे पहले की हल्क बाहर आता कि गैंग्स्टर बैनर को भी गोली मार देता है। साथ ही वो शौपकीपर को भी गोली मार कर वहां से सारे पैसे लेकर भाग जाता है। बाद में पुलिस वहां पड़ी तीनों लाशो को फोरेंसिक लेब में भेजती है। जहां दो बोडिस तो नॉर्मल थी लेकिन तीसरी नहीं क्योंकि भले ही यहां बैनर मारा जा चुका है पर बैनर के भीतर का हल्क अभी भी जिन्दा है। और कुछी देर में वो पूरी तरह से हल्क बन कर उस गैंक्स्टर के साथ उसके सभी दोस्तों की भूरी तरीके से पिटाई करता है। और इस घटना के बाद दोगों को यह अभास हो जाता है कि बैनर अभी भी जिन्दा है। अगले सुभह यह दिखाया जाता है कि ब्रूस बैनर किसी कमरे में होता है जहां मिरर में उसकी प्रतिविम के जगा अब हल्क की रिफ्लेक्शन बन रही थी। इन सक्तियों की वज़ा से यह बनता है इम्मोटल हल्क। बात करें दोनों के पावर्स की तो कमपोजिट गौडजिला दो लाख टन भारी मॉंस्टर है जो फिजिकली इतना शक्ती साली है जिसके चलने मांत्र से ही धरती कांप उठती है। हैंड टू हैंड कॉमबेट में इस गौडजिला के आज पास भी कोई नहीं भटकता। इस गौडजिला की अटॉमिक ब्रीथ इतनी शक्ती साली होती है जो मेडियूम साइज के एक पूरे प्लैनेट को ही पलवर में नश्ट कर दे। कमपोजिट गौडजिला के नुकलियर पल्स लेजेंडरी गौडजिला के नुकलियर पल्स से भी कहीं अधिक शक्ती साली होती है क्योंकि इसके नुकलियर पल्स से ना सिर्फ कि इनके दोरा बलकी औरगा जिसे मौशर का भी सपाया हो जाता है। साथ ही विशाल से विशाल प्लैनेट्स को ये पल भर में डेस्ट्रोई कर सकता है कमपोजिट गौडजिला के उड़ने की गती साउंड के स्पीड से भी कई गुना अधिक होती है यहां तक कि ये लाइट के स्पीड तक अपनी रफ्तार को बढ़ा सकता है इसलिए चांद तक भी पहुँचने में इसे सेकंड्स कही वक्त लगते है इस गौडजिला की हड़ियां टाइटेनियम से भी जादा डेंस होती है जिस वज़े से ये काफी डूरेबल भी होते है और इसकी मेटालिक लाइक टिशू को चीर पाना किसी भी हत्यार के लिए नामुम्किन है साथी गौडजिला अर्थ की हितरा इसकी इलेक्ट्रो मैगनेटिक शील्ड इसे किसी प्रकार के भी अटेक से बचाती है और ये गौडजिला नुकलियर फिजन के साथ फ्यूजन की भी एनर्जियों को सोख सकता है यानि ये सूरच से उसका उर्जा को चुरा सकता है या यू कहले ये पूरे सूरच का अंद कर खुद को और स्ट्रोंग बना सकता है इसकी intelligence गौडजिला के किसी भी अवतारों से अधिक होती है इसलिए ये दूसरे monster से भी communicate कर सकता है इसकी oxygen independence इसे बिना oxygen के भी survive करने में मदद करती है इसलिए ये space में भी बिना किसी परेशानी के जी सकता है इसकी healing factors इतनी कमाल की होती है जिसके सामने normal Hulk भी कुछ नहीं और ये गौडजिला अपने psychic resistance की वज़ा से खुद को दूसरे monster के टेलीपैथी से भी बचा सकता है सिन गौडजिला की हिभाती कौस्मिक गौडजिला भी पूरे सरीड से atomic रेच छोड़ सकता है और अपने पूच से photon beam की बौचार कर सकता है इसके अलावा यह एक अमर monster है जिसे किसी भी तरह से मार पाना नामुम्किन हो जाता है वही बात करे immortal Hulk के शक्तियों की तो इस Hulk की actual power हमें immortal Hulk के issue number 24 में जानने को मिली जहां इस Hulk ने cosmic entities को खाने से पहले गैलेक्टस और अनन्थ mutant power वाले व्यक्ति को मार दिया था immortal Hulk के issue number 25 में Hulk ने अपने हाथों से ही पूरे universe को तबाह कर दिया था यह Hulk काफी आसानी से reality और सभी ग्रहों को खत्म कर देता है और सिर्फ ग्रहों ही नहीं बलकि यह अपने हाथों से पूरे सूरज को दबा कर नश्ट कर देता है जो इस बात का प्रमान है कि इसके पास limitless power है यानि strength के मामले में immortal Hulk से जीत पाना cosmic Godzilla के लिए भी थोड़ा मुश्किल हो सकता है क्योंकि इस Hulk के पास ना सिर्फ किसी ग्रह बलकि पूरे युनिवर्स को अपने हाथों से दबा कर नश्ट करने की ताकत है बात करे Hulk के speed की तो चूकी यह पूरे युनिवर्स को तबा किया था इसलिए युनिवर्स के अंतिम छोर में पहुँचने के लिए इसे light के speed से भी ज़्यादा तेज भागना पड़ा होगा यानि speed में cosmic immortal Hulk को कोई चुनोती नहीं दे सकता और चूकी Hulk light के speed को भी cross कर सकता है जिस वज़े से इसमें time travel करने के भी ability आ जाती है साथ ही इस Hulk के पास कमाल की regeneration power है पर इसे भी सबसे अलग बनाती है इसकी immortality क्योंकि इसे भी मारा नहीं जा सकता तो जब कभी composite Godzilla और cosmic immortal Hulk आपस में भीड़ेंगे तो ज़ददर संभावना है कि इस battle को cosmic immortal Hulk ही जीत लेगा भलही composite Godzilla अमर ही क्यों ना हो पर चुकि Hulk ने Galactus और Mr. Immortal को भी मार दिया था जबकि दोनों ही immortal होने के साथ काफी शक्ती साली भी थे साथ ही एक और जहां Godzilla सिर्फ सन को नश्ट कर सकता है वहीं Hulk पूरे universe का अंध कर सकता है इसलिए जालतर उम्मीद है कि इस battle का winner immortal Hulk ही है खर आप अपनी राय हमें लिख सकते हैं तो मिलते हैं अकले वीडियो में